नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ राई के तड़के वाली खिचड़ी। अब देखिए, खिचड़ी एक ऐसी रेसिपी है, ऐसी एक चीज़ है जिसे हम दही के साथ खाएं, सब्जी के साथ खाएं, दिन में खाएं या फिर रात के खाने में, हर टाइम हमें ये अच्छी ही लगती है। एकदम बढ़िया, बच्चे हो या बड़े सभी को खिचड़ी खाना अच्छा लगता है। पर हम खिचड़ी हमेशा ही नॉर्मल बनाते हैं, कभी ये राई के तड़के वाली बनाना। उसके लिए एक कप छोटे वाले चावल और आधा कप हरी मूंग की दाल को अच्छे से वॉश कर लेना तीन से चार पानी से, और इसे पानी में दस मिनट तक भिगोना। उसके बाद गैस को ऑन करके कुकर रख देना और ये भिगोए हुए चावल और दाल और पानी डालना है। मैंने यहाँ पर तीन ग्लास इसके अंदर पानी भी डाल दिया है। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। अच्छे से इसे मिक्स करने के बाद कुकर का ढक्कन दे देंगे और इसे दो से तीन विसल यानी कि दो से तीन सीटी आने तक पका लेना है। जैसे ही विसल आ जाए यानी कि सीटी आ जाए, गैस को बंद कर लेना, प्रेशर निकलने देना, उसके बाद ही ढक्कन को खोलना। और देखिए कुछ इस तरह से हो गया है। अब इसे जेरने की मदद से देखिए इस तरह से हमें मैश करना है यानी कि मसलना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इस तरह से करती जा रही हूँ अच्छे से। लगभग आपको इसे तीन से चार मिनट तक ऐसे ही करना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने है ना एक ग्लास पानी इसके अंदर और डाला है। अब खिचड़ी है ना थोड़ी सी लिक्विड ही अच्छी लगती है, आप चाहे ना तो वो वाली कंसिस्टेंसी भी रख सकते हैं। एक गिलास पानी डालने के बाद ना इसे अच्छे से मिक्स कर लेना और दो मिनट तक पका लेना। ढककर नहीं इस तरह से खुलाई, देखिए कुछ इस तरह से हो जाएगी। अब हमें तड़का देना है तो गैस को ऑन करके मैंने तड़का पैन रख दिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच घी, एक बड़ा चम्मच घी डालना। जैसे ये गर्म हो जाए ना तो आधी चम्मच इसके अंदर आपको राई डाल देनी है, क्योंकि राई का तड़का है ना तो राई थोड़ी सी ज़्यादा होगी ना तो अच्छा लगेगा। चौथाई चम्मच इसके अंदर हींग डाल देना। राई देखिए चटकना शुरू हो गई है तो बस ये राई का तड़का हम इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। और घी में ही तड़का लगाना क्योंकि काफ़ी अच्छा स्वाद आता है उससे, पर आप चाहे तो तेल का भी लगा सकते हैं अगर आपको घी पसंद नहीं है तो। तो लीजिए तैयार है ये राई के तड़के वाली खिचड़ी। सच बता रही ये इतनी मज़ेदार लगती है। अब आप चाहे इसे कोई भी चटनी या फिर दही के साथ खाएं या फिर मेरी तरह आप इसे सूखी सब्जी के साथ भी खा सकते हैं। मैं हमेशा ही खिचड़ी, थोड़ी सी सूखी सब्जी, भिंडी आलू की या कभी मसालेदार आलू या कभी टिंडे या कभी गवार फली और ऊपर से दही डालकर खाती हूँ। बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है, हेल्दी और टेस्टी। तो आप भी ट्राई करना और यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.